तो वो कहते हैं कि 1950s के बाद, 1950 के बाद एक चीज ट्रेंड में आई थी, हमें कोई मतलब नहीं उस चीज दे, लिपिष्टिक, तो क्या हुए था, जिए गिलास पे लिपिष्टिक लगा के पर है, तो वो लिपिष्टिक कुछ जा, तो श्ट्रो ने क्या पिरा था, श्ट्रो बढ़ाई गई थी इसलिए, की लिपिष्टिक ना मुच है, और यूपिए मैं किसी लोग को श्ट्रो दा पिटता हो देख लून है, तो यह थी बहार थे, किस दिद में इससे पहले चक नॉर्मल था, और किस दिद से बात पता चली, उस दिद में खुड़ा ऐसा माइड सेट हो गया है, तो दिकत क्या और थी दूसरे वाले से श्ट्रो से पीने, इसमें फोर्स जादे लग रहा था, इसमें फोर्स जादे लग रहा था, फोर्स प जब आप पानी स्ट्रो के तुरूच लगाने की कोशिश को करें, तो आपको पता है, अबजेक्ट है ट्रेस्ट? रिमेंस है ट्रेस्ट, अबजेक्ट को मोशन में लेके आ रहा है, तो क्या चाहिएगा? फोर्स जाएगा, अब वो फोर्स आएगा कहां से, अगर आप इसमे करना हवा कम दूगी और आपको पता है, हवा गाब लगाती है, प्रेशर लगाती है, पता है नहीं, अधाओ को पड़ते है, तो एईर प्रेशर लगाती है, उसका एक्जामपल है, तो देखो मेरे पास में एक सिरिंज है और इस सिरिंज को उपर हाथ सब करते हैं यार यह है उपर रखते हैं और इस सिरिंज को पीछे खीचते हैं क्या होता है अगर मैं सरीम को छोड़ू को उपर जाए उपर जाने के यह क्या चाहिए फोर्स अभी नीचे तो मैं लेकिया पर जब मैं छोड़ता हूँ तो यह उपर जाता है इसे ऊपर पो लेकर जाए इस तिंक सोचो जब भी कुछ विज्ञान की बात करो न एक बार बोलन तो जब यह उपर जाता है तो इसे उपर कौन लेके जाता है बिना फोर्स के अब्जेक्ट एट्रेश्ट तो अभी अगर मैं इसे छोड़ता हूँ और उपर की तरफ फोर्स नहीं लगेगा तो यह वही रायता जहां यह था इसका मतलब इसके उपर एक फोर्स लगाओगा कि तो इधर से भी फोर्स लगता है अगर मैं इसे उपर की तरफ ऐसे खीचू तो आप फोर्स नीचे से किस तरफ लगता है इधर से करो तो इस तरफ भी नहीं लगता है इधर से करें तो इस तरफ इधर से करें तो इस तरफ इधर से करें तो इस तरफ एर का जो प्रेशर है वो चारो तरफ वो तेंजर्ट करते हैं Similarly, जैसे आप इस पानी पीने की कोशिश करते हो उपर वाली हवा को आप निकाल लेते हो वहां का प्रेशर क्या हो जाता है? आजपास की जब प्रेशर है वो क्या है? अभी जाद है उसके प्रेशन में तो आजपास की हवा इस पानी को ऊपर रखे लेते हैं